Welcome friends, class 7, chapter 1, integers के पहले class में मैंने आपको integers का introduction दिया था इस class में हम लोग integers को number line पे represent करना सिखेंगे तो चलिए शुरू करते हैं Friends, मैं भी number line पे खड़ा हूँ, point 0 पे और आपको पता है कि number line पे बहुत सारे numbers होते हैं और हम लोग जैसा कि इस class में integers पढ़ने वाले हैं तो इस पे integers को represent करेंगे तो एक question है उसमें minus 5, minus 1 और 3 को represent करना है इस number line पे तो minus जो होता है यानि negative numbers और plus जो है positive number यानि negative integer और positive integer तो negative integer जो होगा वो हमारे left side होगा ठीक है आप जब देखिएगा आपके सामने तो ये left side होगा और ये right side होगा तो जितना भी negative integers है वो 0 से left side होता है और जितना भी positive integers है वो 0 से right side में होता है तो हम लोग को minus 5 represent करना है तो हम लोग negative side की तरफ जाएंगे और कितना दूल जाएंगे क्योंकि minus 5 है तो 5 steps जाएंगे left side तो शुरू करते हैं 0 पे हैं हम लोग 1, 2, 3, 4, 5 तो हम लोग पहुँच चुके हैं यहां यही है minus 5 तो हम लोग यहां minus 5 को represent कर सकते हैं अब उसके बाद है minus 1 फिर से हम लोग वापस जाते हैं 0 पे अब 0 पे आ गए हैं यहां initial point से हम भाड़ा तो यहां से अब हम लोग को कहा जाना है minus 1 पे क्योंकि minus 1 represent करना है तो फिर minus है तो left side जाना है और कितना step जाना है 1 तो 1 हम लोग यहां पहुँच के यह है minus 1 यहां number line पे minus 1 होगा ठीक है उसके बाद 3 को represent करना है इसी number line पे फिर से हम लोग वापस आ जाते हैं 0 पे 3 किदर होगा right side में होगा ठीक है तो right side में हम लोग कितना step जाएंगे 3 steps 0 से 1 2 3 तो हम लोग यहां पहुँच गया है और यही है number line पे 3 represent होगा 3 जो integer उसको हम लोग इस point पे represent करेंगे ठीक है अब हम लोग दूसरा question दिखते हैं तो friends दूसरे question में दिया गया है कि हम लोग को minus 4 minus 3 minus 2 0 2 4 और 7 को represent करना है इस number line पे तो सबसे पहले हम लोग फिर से negative numbers को represent कर लेते हैं पहले तो negative numbers में minus 4 पहले है तो हम लोग left side जाएंगे 0 से 4 steps ahead तो 1 2 3 4 अब हम लोग पहुचगे इस point पे तो यह point है minus 4 उसके बाद minus 3 करना है represent तो minus 4 में one को add करते हैं तो minus 3 होता है अब one add करने के लिए यानि one plus में है तो हम लोग को किस side जाना होगा right side यहाँ पे हैं वहाँ से right side तो one step ahead चले right side तो हम लोग पहुचगे यहाँ minus 3 पे यहाँ minus 3 होगा उसे तरह minus 2 represent करने के लिए फिर से right side one step जाना होगा तो one step right side जाएंगे फिर तो यहाँ हम लोग पहुचगे है minus 2 पे तो यहाँ minus 2 represent करेंगे उसके बाद है 0 तो हम लोग minus 2 पे हैं 0 जो है किदर होगा क्योंकि हम लोग negative number पहाँते 0 किदर होगा अभी इस side होगा right side में हम से जहाँ पे हम हैं तो फिर minus 2 पे हैं तो 0 पे जाने के लिए 3 steps और चलेंगे तो 1,2 फिर यहाँ पहुच गए तो यहाँ 4 represent होगा number line पे और अब 7 को represent करना है तो हम लोग 4 पे हैं 3 steps और चले जाएंगे इसी side जा रहा हैं तो 1,2,3 तो हम लोग पहुच गए 7 पे ठीक है तो इस तरह से हम लोग number lines पे number को represent कर सकते तो friends मैं उम्मीद करता हूँ कि आप लोग number line पे integers को represent करना सीख गया होंगे और वीडियो को बढ़ाना करते हुए मैं कुछ integers दे रहा हूँ जिसको आप लोग खुद से number line पे represent किजिएगा और अगर आप classic से लेके 10 तक किसी भी class में हैं तो इस channel को subscribe करके channel से जूर जाए क्य हैं और उम्मीद करता हूँ कि यह वीडियो आपको अच्छा लागा होगा थोड़ा सा noise आया होगा क्योंकि यह वीडियो outside में shoot हुआ है उसके लिए sorry और आप लोगोंने corporate किया उसके लिए thank you